Hello friends, अगर आपके घर में भी सारे के सारे चटोरे हैं तो आज खोए का परांठा बनाते हैं। खोए को कद्दूकस कर लिया है और इसमें मैंने थोड़ी सी खांड डाली है। आप चाहें तो इसमें चीनी भी डाल सकते हैं या बूरा भी डाल सकते हैं। जितना मीठा आपको पसंद है उतना ही डालिए। इसमें ज़रा सा सा इलायची पाउडर, सिनेमन पाउडर और केसर के दो चार दाने डाल दीजिए। आप चाहें तो इसमें बादाम भी कूट कर डाल सकते हैं। अब बस आटा मैंने मुलायम गूंद कर ढक कर रख लिया था। इसको हल्का सा बेलिए और जैसे हम भरवा परांठे बनाते हैं ना, इसमें खोए का मिश्रण रखकर फोल्ड कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये परांठे ना इतने टेस्टी बनते हैं, मैं आपको क्या ही बताऊँ। और सबसे बड़ी बात, इसको खा कर ना एकदम तसल्ली सी हो जाती है और पेट भरा रहता है बहुत देर तक। जब आप इसको चाय के साथ या कॉफ़ी के साथ खाएंगे तो ये ज़्यादा ही टेस्टी लगते हैं। वैसे तो आप इसको नींबू के अचार के साथ भी खा सकते हैं, खट्टा मीठा टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मुझे ना ये पर्सनली कॉफ़ी के साथ ज़्यादा पसंद है। सूखा आटा लगा के मैं इसको अपने हस्बैंड से ही बनवा रही हूँ ताकि उनको पता लगे ये वो किस चीज़ का परांठा बना रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा चटोरे हैं मेरे हस्बैंड। आपके घर में भी कोई ना कोई तो चटोरा होगा ही। हमारे घर में तो ना सबके सब बहुत चटोरे हैं। अरे इसको बेलन से बेलो ना। <laughs> इसको बेलन से बेलेंगे तब भी ये बिल्कुल नहीं फटेगा, एकदम पनीर के परांठे की तरह फटाफट बेलेगा। आप इसको बेलते जाइए और वहीं पर खड़े खड़े रसोई में ही अगर करारे करारे खाएंगे तो ही आपको बहुत मज़ा आएगा। मेरे तो बनाते बनाते ही ये ख़त्म हो गए, चखते चखते ही ख़त्म हो गए। छः सात परांठे कब गायब हो गए पता भी नहीं लगा। तब पता लगा कि कॉफ़ी के साथ क्या ही खाएंगे, सारे तो हम रसोई में ही खा गए थे। बस अब इसको हल्का सा घी लगा लगा कर हम सेकते जा रहे हैं। इसमें ज़्यादा घी बिल्कुल नहीं लगाना है, बिल्कुल नाम मात्र का घी लगाना है। और ये एकदम करारे बनते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ना अंदर खोया होता है, खोए का अपना ही अंदर घी होता है, तो इसकी बाइट ना एकदम रॉयल बाइट आती है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आप कोई मेहमान आता है उसको खाने को देंगे ना, उसकी समझ में ही नहीं आएगा ये किस चीज़ का परांठा है। आप उससे पूछेंगे तो वो दस गेस करेगा पनीर के परांठे हैं इसके, खोए का तो दिमाग में ही नहीं आएगा। अगर आप इसमें खांड और चीनी या बूरा भी नहीं डालेंगे, खाली खोए के ही बनाएंगे ना, तब भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो अगर आपको डायबिटीज़ या शुगर की प्रॉब्लम है तब भी आप इनको आसानी से खा सकते हैं, क्योंकि आपका मीठा खाने का मन है तो आपकी वो इच्छा भी पूरी हो जाएगी और आप बिना मीठा डाले भी इसके अंदर मीठे के मज़े ले पाएंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आती है जब ये परांठे बनते हैं। देखो पूरी रसोई में खुशबू हो गई है और हमारे घर के सभी मेंबर उठ के रसोई में इस समय आ चुके हैं <laughs> जो मैं आपको नहीं दिखाऊंगी क्योंकि वो नहीं चाहते। प्लेट में परांठे मैं रखती जा रही हूँ और एक एक करके गायब होते जा रहे हैं। सब उठाकर हाथ में ही लेकर जा रहे हैं, चलते फिरते गुनगुनाते हुए खा रहे हैं। ये परांठे बहुत सुनहरी सिकते हैं। आप इसको खोलेंगे ना तो ये खोया इसके साथ ही अंदर मेल्ट हो चुका है। ये देखिए आटे में खोया मेल्ट हो गया है।
बहुत ही टेस्टी परांठे बनते हैं। मेरे कहने से एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। मैं आज इसको ऐसे ही खिला रही हूँ अपने हस्बैंड को और इनकी शक्ल देखिए। आहा, आँखें तो बटन की तरह ही हो गई हैं। कितने टेस्टी लग रहे हैं, आप इनका अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर आपके भी पतिदेव बहुत चटोरे हैं तो ये परांठे ज़रूर बनाइएगा।